दोस्तों अगर आप भी indian railway में ऑनलाइन टिकट बुकिंग करते हैं और दोस्तों टिकट बुकिंग करने के दौरान आप travel insurance में यस पे क्लिक करते हैं, इसका मतलब यह होता है दोस्तों कि आप travel insurance ले रहे हैं। तब दोस्तों यस पे क्लिक करने के बाद आपको Nominee डिटेल फिलअप कैसे करना है आज के इस वीडियो में मैं आपको लाइव कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे लोग बोलते रहते हैं कि जब भी हम ऑनलाइन टिकट बुकिंग करते हैं तब मैं travel insurance पे तो यस पे क्लिक करता हूँ, लेकिन उसके बाद Nominee डिटेल को फिलअप कैसे करना है, Nominee अपडेट कैसे करना है, ये मेरे को नहीं पता है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊँगा ही बताऊंगा। और दोस्तों मैं आपको यह भी कहना चाहूँगा कि जब भी आप ऑनलाइन टिकट बुकिंग कर रहे हो तब दोस्तों travel insurance आप सभी लोगों को भी जरूर लेना चाहिए। जरूर लेना चाहिए का यह मतलब है दोस्तों कि टिकट बुकिंग करने के दौरान यस पे क्लिक करना है और यस पे क्लिक करने के बाद आपको एक मिनट के अंदर एक फॉर्म आता है, वो फॉर्म को कैसे भर, भरना है यही मैं आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूँ कि काफ़ी सारे लोग तो बुकिंग करने के दौरान travel insurance ले ही लेते हैं, लेकिन दोस्तों एक्चुअली में उनको यह पता नहीं होता है कि हम फॉर्म को कैसे भरते हैं, इसलिए दोस्तों उसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। दोस्तों आपको एक्चुअली फ़ायदा तब होगा जब आप travel insurance पर यस क्लिक करने के बाद आप एक फॉर्म आता है उसको आप भरिएगा। और दोस्तों travel insurance आने के बाद आपको फॉर्म को कैसे भरना है मैं लाइव कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को जब मैं अपना टिकट बुकिंग कर रहा था तब दोस्तों बुकिंग करने के टाइम स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया था। और दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता था कि travel insurance कैसे करें। दोस्तों टिकट बुकिंग के दौरान मैं भी travel insurance लिया था, अर्थात दोस्तों यस पे क्लिक किया था। दोस्तों टिकट बुकिंग हो जाने के बाद जब भी आप travel insurance में यस पे क्लिक करते हैं तब दोस्तों आपको इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से आपको एक मैसेज प्राप्त होता है। जैसे कि दोस्तों टिकट बुकिंग करने के बाद मेरे को भी एक इंश्योरेंस की तरफ से मैसेज प्राप्त। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि रॉयल सिंदूरम इंश्योरेंस की तरफ से मेरे को मैसेज प्राप्त हो चुका है, क्योंकि मैंने टिकट बुकिंग करने के दौरान travel insurance यस पे क्लिक किया था। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको अलग अलग कंपनी से भी मैसेज आ सकता है इंश्योरेंस की तरफ से। तो दोस्तों मैं जो प्रोसेस बताऊंगा वो दोस्तों सेम ही होगा, बस दोस्तों कुछ कुछ अंतर होता है, जो कि इस वीडियो को देखने के बाद आप कोई सभी इंश्योरेंस का फॉर्म भर सकते हैं। बस दोस्तों एक मिनट के अंदर आपका फॉर्म भरा जाएगा। तब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि जब मैं मैसेज को क्लिक करता हूँ तब दोस्तों इसमें देख सकते हैं कि एक पीएनआर नंबर लिखा हुआ है और पीएनआर नंबर के नीचे यहाँ पर एक लिंक दिया गया है, जिसके कारण दोस्तों जिस लिंक से मैं यहाँ पर फॉर्म भरना चाहूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोगों को जो भी मैसेज मिलेगा इंश्योरेंस की तरफ से उसमें भी पीएनआर नंबर के साथ एक लिंक जरूर दिया रहेगा। और दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं पीएनआर नंबर को करता हूँ कॉपी, क्योंकि मेरे को इसको आगे ज़रूरत पड़ेगा। और उसके नीचे जो यह लिंक दिया हुआ है इस पर भी आपको क्लिक करना है। तो लिंक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ डिटेल्स मांगा जा रहा है और यहाँ पर रेड कलर से लिखा हुआ है fill out the form below for IRCTC nominee details. तब यहाँ पर हम इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। फिलअप करने के लिए यहाँ पर पहले लिखा हुआ है प्लीज सिलेक्ट। प्लीज सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन पूछे जाएंगे। सबसे पहले पीएनआर नंबर, दूसरा ट्रांजैक्शन आईडी और तीसरा पॉलिसी सर्टिफिकेट नंबर। तब मेरे को सिंपल पीएनआर नंबर पर क्लिक करना है, क्योंकि मेरे पास पीएनआर नंबर अवेलेबल है, मतलब कि सिंपल होगा भरने के लिए। तो पीएनआर नंबर पर क्लिक करने के बाद नीचे में पीएनआर नंबर लिखेगा। दोस्तों पीएनआर दोस्तों पीएनआर नंबर लिखने के बाद यहाँ पर नीचे मोबाइल नंबर दीजिएगा। जो मोबाइल नंबर आप देना चाहते हैं या फिर जी टिकट बुकिंग करने के टाइम जो मोबाइल नंबर दिए हैं वही मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप कैप्चा कोड डालिएगा। कैप्चा कोड डालने के बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने सारा ऊपर में देखिए फिर से लिखा हुआ आ गया है अपडेट Nominee डिटेल। और दोस्तों यहाँ पर आपने जो भी टिकट बुकिंग किया था उसका सारा डिटेल्स आ जाएगा, कब आपने टिकट बुकिंग किया था, किस स्टेशन से किस स्टेशन के लिए और कितने लोगों का टिकट बुकिंग किया हुआ था, कितने पैसेंजर का मतलब कि टिकट बुकिंग किया था और जितना पैसेंजर का टिकट बुकिंग किया था उन दोनों में ही आपको फॉर्म भरना है, Nominee डिटेल्स को अपडेट करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सारा डिटेल मेरे को आ चुका है और यहाँ पर देख सकते हैं पैसेंजर वन, पैसेंजर टू, तो दोनों पैसेंजर को यहाँ पर थोड़ा सा Nominee डिटेल को फिलअप करना है। तो चलिए सबसे पहले पर्सन वन का हमें Nominee डिटेल भरना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले इंश्योरेंस पर्सन नेम लिखा हुआ है जिसमें मेरा नाम है Sunny कुमार और इसके बाद दोस्तों और सभी आपको डिटेल फिलअप करना है।
इसमें
उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है नेम ऑफ the nominee, तो Nominee में किनका नाम डालना चाहेंगे वो यहाँ से आपको मांग रहा है। तो चलिए मैं अपने फादर का नाम डालना चाहूँगा, तो यहाँ पर मैं फादर का नाम टाइप कर दूँ। उसके बाद यहाँ पर एज ऑफ the nominee पूछेगा कि कितना जिस पर्सन का आप Nominee में नाम डाले हैं उसका कितना एज है, यहाँ पर एज भी आप डाल दीजिए।
दे रहा हूँ।
उसके बाद रिलेशन ऑफ the nominee, मतलब कि आपने जिसका नाम डाला है Nominee में आपके साथ क्या रिलेशन है वो आपको डाल देना है।
दीजिएगा।
तो मैंने फादर का नाम डाला है तो उसके साथ मेरा सन का रिलेशन है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर सन सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर नीचे मोबाइल नंबर मांगा जाएगा तो मोबाइल नंबर दे देना है और उसके बाद ईमेल आईडी बोल रहा है, अगर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, वरना ये ऑप्शनल है, इससे कोई दिक्कत आपको नहीं होगा।
उसी
तरीके से पैसेंजर टू का भी आपको Nominee डिटेल में नाम ऐड करना है। जितना लोगों का आप टिकट बुकिंग करेंगे उतना ही लोगों का इंडिविजुअल अलग अलग आपको फिलअप करना होगा। जैसे कि यहाँ पर भी उनका Nominee में नाम आ गया है, उसके बाद किसका नाम देना चाहते हैं, उसके बाद उनका एज, Nominee का एज, क्या रिलेशन है, उसके बाद मोबाइल नंबर, उसके बाद यहाँ पर कैप्चा कोड डालने के बाद आपको सबमिट करना है। तो आप चार लोगों का टिकट बुकिंग करेंगे तो चारों लोगों को वही सेम चीज़ डाल दीजिएगा और वहाँ पर आप कैप्चा कोड डालने के बाद सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। तो दोस्तों सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि मैसेज आ चुका है और सही का निशान लग चुका है, Nominee डिटेल अपडेटेड सक्सेसफुली। तो फाइनली दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आप सभी को बता दिया है कि जब भी आप indian railway में टिकट बुकिंग करेंगे और अगर travel insurance येस पे क्लिक करते हैं तब आपको Nominee डिटेल को फिलअप कैसे करना है। दोस्तों यहाँ से एक मिनट का भी कम टाइम लेकर के आप फॉर्म को भर सकते हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं भरने के लिए, Nominee अपडेट करने के लिए मैंने यहाँ पर बताया हूँ, तो आपको हो सकता है कि आपको ज़्यादा टाइम यहाँ पर लग गया होगा। वैसे दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा डिटेल नहीं मांगा जाएगा, बस जिसका नाम डालना चाहते हैं उसका नाम, एज और क्या रिलेशन है और मोबाइल नंबर और पीएनआर नंबर तो आपको डालना ही है। तो बस सिंपल एज that यहाँ से भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आप सभी लोग जान गए होंगे कि हाँ हमें Nominee डिटेल में नाम अपडेट कैसे करना है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो देखने के बाद आप सभी लोगों को ये एक डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कि हमें Nominee डिटेल में नाम अपडेट कैसे करना है। सो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।